इस वीडियो लेक्चर में हम लोग सेल्फ बायस का न्यूमेरिकल करेंगे। पिछले क्लास में मैंने सेल्फ बायस सर्किट एनालिसिस करना सिखाया था। वहाँ पे हमने दो मेथड यूज किया था, एक जनरल मेथड था और दूसरा हम लोग थेवेनिन्स थ्योरम के हेल्प से सर्किट एनालिसिस करना सीखे थे। और मैं बार बार ये रिपीट कर रहा था कि बहुत बारी जब क्वेश्चन फंस जाता है, नॉर्मल मेथड से नहीं बनता है, तो हम लोग वहाँ पे थेवेनिन्स थ्योरम को यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसा ज़रूरत होगा वैसा हम लोग हमारे पास मेथड है, उस मेथड को यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया हुआ है भाई question. For a voltage divider biasing circuit shown in figure, करा एक voltage divider biasing circuit figure में दर्शाया गया है। Find I C, V C, I B, V and V B. मतलब आई सी का वैल्यू पता कीजिए, वी सी का वैल्यू निकालिए, आई बी का वैल्यू निकालिए, वी ई का वैल्यू निकालिए, वी बी का वैल्यू निकालिए। ये सर्किट दिया हुआ है, इस सर्किट में जितना चीज़ दिया हुआ उसी से ये सारा वैल्यू निकालना है, ठीक है। ये तो फिर भी बहुत आसान क्वेश्चन है, इससे बहुत लेंदी लेंदी क्वेश्चन रहता है, बहुत टफ भी क्वेश्चन रहता है। जिस जिस स्टूडेंट को पूरा का पूरा ट्रांजिस्टर का कॉन्सेप्ट पता होगा, ठीक है ना, इसका तो कॉन्सेप्ट रहेगा ही, बाद बाकी बाकी भी ट्रांजिस्टर जितना भी शुरू से पढ़ते आए हैं सारा कॉन्सेप्ट याद होगा तो वो लोग इजीली क्वेश्चन बना लेंगे। के वी एल के सी एल भी आना चाहिए, नहीं तो फिर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत होगा। तो चलिए हम लोग को सबसे पहले आईसी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो आईसी का वैल्यू दो तरीके से हम लोग निकालते हैं। अब इतना तो पढ़ ही लिए हो, जान ही गए होगे कि आईसी का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग IC equal to beta IB का फार्मूला यूज करते हैं। तो क्या बीटा दिया हुआ है? बिल्कुल दिया हुआ है। आईबी का वैल्यू पता है इस सर्किट में? तो कहीं पे भी आईबी का वैल्यू ना यहाँ पे दिखाया गया है ना इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है, यानी कि आईसी का वैल्यू बीटा आईबी से नहीं निकलेगा क्योंकि बीटा तो पता है बट आईबी पता नहीं है। दूसरा एक तरीका हो सकता था आईसी का वैल्यू निकालने के लिए कि यहाँ पे केवीएल लगाते हैं आउटपुट पार्ट ऑफ सर्किट में, क्योंकि यहाँ पे जो करंट फ्लो होता है आईसी करंट फ्लो होता है। लेकिन ये आईसी निकालने के लिए हम लोग को यहाँ पे वीसीई का वैल्यू होना ज़रूरी है, क्योंकि केवीएल जब लिखोगे तो एक वीसीई का टर्म आएगा और वीसीई का वैल्यू नहीं पता होने के कारण ये क्वेश्चन आईसी का वैल्यू नहीं बन पाएगा, ठीक है। इस तरीके से वीसीई का वैल्यू जब निकालना चाहोगे, यहाँ से दूसरा वीसीई निकालना चाहोगे तो उस समय आईसी का वैल्यू चाहिए, आईसी का वैल्यू नहीं पता है। आईबी के वैल्यू पे आते हैं, क्या आईबी का वैल्यू निकाल सकते हो क्या? तो आईबी निकालने के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि हम लोग थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट का हेल्प लेंगे या थेवेनिन्स थ्योरम का हेल्प लेंगे, और थेवेनिन्स थ्योरम का हेल्प लोगे तो उस समय हम लोग को वीसीसी का वैल्यू चाहिए, आर वन का वैल्यू चाहिए, are to का वैल्यू चाहिए और बीटा का वैल्यू चाहिए। तो आईबी का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए जो जो चीज़ चाहिए वो सारा चीज़ हम लोगों को क्वेश्चन में गिवन है। तो सबसे पहले हम लोग किसका वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, आईबी का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो लिखेंगे सोल्यूशन एस ओ एल का पावर एन दे दिए, मतलब सोल्यूशन, ठीक है। तो सोल्यूशन में हम लोगों को क्या करना है, इसका थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट बनाओ। थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट कैसे बनता है, याद है बच्चा लोग? बिल्कुल याद होना चाहिए। ये आर टी एच होता है, आर टी एच से एक वोल्टेज सोर्स कनेक्टेड होगा, that is called V T H, and this is the R E resistor, ये तो रहेगा ही, ठीक है। और इधर ये वाला पार्ट रहेगा वी सी सी, और यहाँ पे कनेक्टेड है आर सी। आर सी का वैल्यू कितना है? 2.2 किलो ओम है, और V C C supply voltage plus, uh, V C C equal to है 20 वोल्ट, ठीक है। कभी-कभी माइनस में भी लिखा हुआ रहता है, तब देखना फंस जाओगे, और प्लस माइनस कुछ नहीं लिखा हुआ तो प्लस कंसीडर करते हैं, और माइनस लिखा हुआ रहेगा तो के वी एल में वहाँ पे पोलरिटी चेंज करना पड़ेगा। बीटा का वैल्यू दिया हुआ है 150 और आर ई का वैल्यू दिया हुआ है 1 किलो ओम, और हमने बताया है कि आर टी एच का वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा थेवेनिन से। तो आर टी एच का फार्मूला याद है? आर टी एच के लिए हमने बताया था कि ये आर वन are to को पैरेलल, अ, पैरेलली कनेक्ट करके निकाला जाता है। तो R T H equal to होता है R one into R two divided by R one plus R two. तो आर वन का वैल्यू कितना है? 47 किलो ओम है। Are to का वैल्यू कितना है? तो 5.6 किलो ओम है, डिवाइडेड बाई आर वन का वैल्यू 47 किलो ओम प्लस 5.6 किलो ओम। इसको जब सॉल्व करोगे, ठीक है, चूँकि ये देखो किलो ओम में है, ओ सॉरी यहाँ मल्टीप्लिकेशन है ना, तो किलो ओम में है kilo ohm, kilo ohm kilo ohm multiply होगा तो किलो ओम का होल स्क्वायर हो जाएगा, और kilo ohm kilo ohm add होता है तो किलो ओम रहेगा, समझे? किलो ओम का whole square divided by kilo ohm ऐसे आएगा, तो इससे एक कट जाएगा तो एक किलो ओम रह जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है, जब इसको सॉल्व करोगे तो 5 किलो ओम होगा, ठीक है, करके देख लेना है। इसको सॉल्व करोगे तो 5 किलो ओम होगा। तो इस तरीके से वी टी एच का यहाँ पे वैल्यू लिख लेना 5 किलो ओम। अब हम लोग आर टी एच का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, सॉरी वी टी एच का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। वी टी एच का क्या फार्मूला होता है याद है? हमने बताया था V C C into R two V T H V B के बराबर होता है, और यहाँ पे वी बी का वैल्यू कितना होगा? V C C into R two divided by R one plus R two. Formula याद होना चाहिए बउआ, समझे बउआ लोग। V C C into R two divided by R one plus R two, ठीक है। वी सी सी का वैल्यू कितना है? 20 वोल्ट गुने are to का वैल्यू, are to का वैल्यू है 5.6 किलो ओम डिवाइडेड बाई ई कितना है, किलो ओम में है तो इसको ओम में बदल लेंगे, ठीक है, ओम में बदलोगे तो टेन टू पावर थ्री हो जाएगा। और R one plus R two करेंगे तो आर वन का वैल्यू है 47 किलो ओम, ठीक है, 47 किलो ओम को लिखेंगे हम लोग टेन टू पावर थ्री की ओम, ओम लिखेंगे, ठीक है, प्लस are to का वैल्यू है 5.6 किलो ओम, तो टेन टू पावर ई कर लेंगे, three. Clear है? अब देखो इसको सॉल्व करोगे, इस सबको मल्टीप्लाई करोगे, इसको जोड़ोगे, तो जब सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा तुमको, हम्म, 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 ये सॉल्व करके आ रहा है two point one three volt, one three volt, ठीक है। सॉल्व कर लेना, मैथमेटिक्स है, अगर मैथ भी नहीं आता है तो फिर एक गिलास पानी लेना और सर पे डाल देना। <laughs> एक गिलास पानी में तो डूब के मरोगे नहीं क्या, तो क्या करना है, ऊपर डाल देना। इतना तो शर्म होना ही चाहिए कि भाई मैथ नहीं आ रहा है तो फिर इंजीनियरिंग पढ़ना तो बेकार है। अब हम लोग मैथ यहाँ पे तो नहीं पढ़ाएंगे। चलिए, तो यहाँ पे वी टी एच का वैल्यू लिख लीजिए, बकवास करते हैं बंद और काम को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पे आई बी करंट फ्लो होगा, यहाँ पे वी बी ई होगा। कितना बार बोले हैं कि ये सब नहीं दिया हुआ रहता है, अपने से ले लेते हैं। और इसको जब सिलिकॉन और जर्मेनियम नहीं लिखा हुआ है तो सिलिकॉन एज्यूम करके वी बी ई का वैल्यू कितना लेंगे, 0.7 वोल्ट। अब देखो क्या करेंगे, अब हम लोग को आई बी का वैल्यू निकालना है। यहाँ पे आई बी का वैल्यू निकालना आसान हो गया। अब यहाँ पे के वी एल अप्लाई करेंगे। अगर फार्मूला याद है तो बहुत बढ़िया बात है, अब फार्मूला नहीं याद है तो बैठ के रोना नहीं है, ठीक है। आई बी के वैल्यू के लिए हम लोग क्या करेंगे, के वी एल लगाएंगे, अप्लाई के वी एल करेंगे in the input part of C K T. मान लो हमको भी याद नहीं है, ठीक है, मान लो नहीं याद है, सही बात है, हमको नहीं अभी याद आ रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, तो बैठ के रोते नहीं हम लोग, के वी एल लिखेंगे। V T H equal to क्या लिखेंगे, I B R T H plus V B E plus V B plus I R E. Clear है? देखो the semester exam में ये प्रोसेस चलेगा, लेकिन इन, अ, आप कंपटीशन के लिए जाते हो, गवर्नमेंट सेक्टर के लिए जाते हो, तो फिर आपको फार्मूला याद होना चाहिए। अब आई ई के बदले उस समय हम बताए थे आप लोग को डेरिवेशन में बत-, बताए होंगे, वी बी ई क्या पुट करना है, one plus beta I B put करना है, ठीक है, और आर ई कर लेना है। यहाँ से दोनों में आई बी कॉमन है तो आई बी को कॉमन ले लो, आई बी को कॉमन लोगे तो ये क्या हो जाए, आई, आई बी कॉमन लोगे तो बचेगा आर टी एच प्लस यहाँ पे क्या बचेगा, वन प्लस बीटा और आर ई बचेगा, यही बचेगा ना, और इधर रहेगा प्लस वी बी ई। क्लियर है? ये कितना इक्वल टू आ गया, V T H equal to. यहाँ से आई बी का वैल्यू निकालोगे तो आई बी इक्वल टू हो जाएगा V T H minus V B E, इसको भेजोगे तो माइनस हो जाएगा ना, divided by I B, sorry I B का तो वैल्यू निकाल रहे हैं, ये डिवाइडेड बाई आ जाएगा R T H plus one plus beta R E हो जाएगा ना। चलो अब वैल्यू पुट करो, हम लोग को आई बी का वैल्यू मिल जाएगा। वी टी एच का वैल्यू कितना निकाले हो, 2.13 वोल्ट माइनस वी बी का वैल्यू 0.7 वोल्ट ले लेना, दिया हुआ नहीं है। आर टी एच का वैल्यू निकाल चुके हो 5 kilo ohm plus one plus beta, beta का वैल्यू है 150 और आर ई का वैल्यू कितना है, 1 किलो ओम है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, फार्मूला लिख लेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा, हम्म, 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 हम्म। देखो आ जाएगा। इसको भी पहले कन्वर्ट कर लो, 2.13 वोल्ट माइनस 0.3 वोल्ट, या तो सब्ट्रैक्ट करके लिखते हैं, नहीं तो छोड़ दो ऐसा ही। 5 किलो ओम को क्या लिखोगे, पाँच into ten to power three कर लेंगे, प्लस वन एक सौ इक्यावन लिख लेते हैं इसको, इंटू एक सौ इक्यावन, समझ रहे हो ना, न्योता हो जाएगा। और 1 किलो ओम को लिखेंगे one into ten to power three. अब इसको सॉल्व कर लेना। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो ई आ जाएगा 9.2 माइक्रो एम्पियर, ठीक है। ये एक आंसर भी आ गया, क्यों भाई, क्योंकि आईबी का तो वैल्यू फाइंड आउट करना ही था। अब आईबी का जब वैल्यू पता चल गया तो आईसी का वैल्यू निकालना बड़ा आसान है, क्योंकि बीटा दिया हुआ है तो बीटा आईबी से हम लोग निकाल लेंगे। बीटा का वैल्यू 150 है और आईबी का वैल्यू है 9.2 माइक्रो एम्पियर। आईबी का वैल्यू अभी निकाले हैं ना, तो फिर इसको जब सॉल्व करोगे, माइक्रो एम्पियर को एम्पियर में बदल लो, 150 गुने नौ दशमलव दो into ten to power micro है ना, तो इसको माइनस सिक्स लिखेंगे, ठीक है। तो ये सारा वैल्यू एम्पियर में आ जाएगा। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा 1.375 मिली एम्पियर। मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। कैलकुलेटर उठाओ, खुद से ये सब वैल्यू पुट करके सीखो, ठीक है। मेहनत करो तब जाके आएगा। आप सोचोगे सब शर्ट लिख देंगे, सब कैलकुलेशन कर देंगे, तुम कब सीखोगे? तुम तभी सीखोगे जब तुम खुद से मेहनत करोगे। अरे सर का क्या है, सर तो कर ही देंगे, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा और क्या, लेकिन वैसे तुम नहीं सीखोगे। इसलिए तुमको खुद मेहनत करना पड़ेगा, हथियार उठाना पड़ेगा, लड़ाई करना पड़ेगा, समझे। घर में बैठ के खाली तमाशा देखने से योद्धा नहीं बनोगे, बनना क्या है, योद्धा बनना है। चलिए, तो आईसी का वैल्यू आ गया। अगर मान लो आई का वैल्यू निकालना, आईसी का वैल्यू तो निकल गया, आई का भी वैल्यू निकाल लेते हैं इसलिए क्योंकि वी ई निकालना है। वी क्या होगा, जो इमीटर के अक्रॉस वोल्टेज होगा, इमीटर रेसिस्टर के अक्रॉस, तो हम लोग को यहाँ पे आई का ज़रूरत पड़ेगा। तो आई इक्वल टू हम लोग जानते हैं क्या, आई बी प्लस आई सी होता है, ठीक है। आई बी का वैल्यू कितना आया है, 9.2 माइक्रो एम्पियर है, तो ten to power minus six से कर देंगे तो ये एम्पियर में हो गया। प्लस आई सी का वैल्यू आया है 1.375 मिली एम्पियर है, तो इसको ten to power minus three से गुना करेंगे, ठीक है। और इसको जब सॉल्व करोगे तो ई आ जाएगा one point Three eight four. अरे भाई देखोगे आईसी से ना दो परसेंट ज़्यादा आता है, कभी भी आईसी से दो ही परसेंट ज़्यादा रहेगा, क्योंकि हम लोग जानते ही हैं I equal to क्या होता है, आई बी प्लस आई सी होता है। आई बी का दो परसेंट हिस्सा जाता है, तो बहुत बारी तो आई का एग्जैक्ट वैल्यू निकालने के लिए आई सी का जो वैल्यू है उसको दो परसेंट से बढ़ा दोगे तो आई का एग्जैक्ट वैल्यू आ जाएगा, समझा। तो पहले ही से हम आप लोग को ये सारा कॉन्सेप्ट बताए हैं। अब भी का वैल्यू निकाल लो, भी कितना हो जाएगा, आई इंटू आर ई होगा। बोलो बताए हैं ना पहले कभी, भी का वैल्यू क्या होगा, आई इंटू आर ई। हवा में तो कुछ पढ़ाते नहीं हैं, जान ही, जानते ही हो, सब बोर्ड पे पढ़ाते हैं। <laughs> कहाँ पे पढ़ाते हैं, बोर्ड पे पढ़ाते हैं। तो बोर्ड पे भी equal to I into R E कहीं पे पढ़ाए थे। तो चलो आई का वैल्यू कितना है, one point three eight four milli ampere है, तो ten to power minus three लिख लो, इंटू आर ई का वैल्यू कितना है, वन किलो ओम। वाह, तब तो बहुत बढ़िया है। और किलो ओम के बदले लिखोगे ten to power three ohm. अब देखो टेन टू पावर थ्री और ten to power minus three cut जाएगा, one point three eight four into one कितना हो जाएगा, उतना ही हो जाएगा थ्री फोर, इतना आ गया क्या वोल्ट। ये एक आंसर हो गया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो चलिए भी का वैल्यू निकाल लिए, यहाँ तक फटाफट लिख लीजिए, कैसे लिखिएगा फटाफट, उसके <laughs> बाद हम लोग नेक्स्ट जो भी वैल्यू होगा उसको कैलकुलेट करेंगे। तो I hope कि आप लोग होप कर लिए होंगे, मतलब लिख लिए होंगे। चलिए फिर तो यहाँ तक निकाल लिए। अब हम लोग क्या क्या बाकी रह गया भाई, एक वी बी का वैल्यू रह गया और दूसरा रह गया वी सी का, अंडा के अंदर डाल दिए क्या कि याद रहेगा क्या क्या वैल्यू निकालना है। वी बी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे वोल्टेज होता है वी बी, तो V B E equal to कभी ना कभी बताए होंगे V B minus V E होता है। And now we have to find the value of V B. तो वी बी का वैल्यू निकालने के लिए वी ई को इधर भेज देंगे, तो ये आके इससे ऐड हो जाएगा, तो वी बी इक्वल टू होगा V B E plus V E. अच्छा ऐसा काहे किए, काहे कि वी बी का वैल्यू पता है और वी ई का वैल्यू पता है। वी बी का वैल्यू 0.7 वोल्ट और वी ई का वैल्यू अभी तो निकाले हैं 1.384 वोल्ट। अच्छा इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा 2.084 वोल्ट। अरे बच्चा लो समझ में, तो वी बी का काम ख़त्म। अब कौन बच गया, V C E. V C E के लिए क्या करेंगे, वी सी ई किधर एग्जिस्ट करता है, इनपुट में कि आउटपुट में? वी सी ई यहाँ रहता है ना, तो जो क्वांटिटी यहाँ पे दिखाई दे इनपुट पार्ट में दे तो इनपुट में के वी लगाएंगे उसको फाइंड आउट करने के लिए। अगर ये आउटपुट में दिखाई दे रहा है, ये आउटपुट का क्वांटिटी है तो आउटपुट में के वी एल लगाएंगे। ये भी एगो रूल है, जो वैल्यू जिधर रहेगा जिसको फाइंड आउट करना है उसको देख लो सर्किट में किधर है, इनपुट साइड में है कि आउटपुट साइड में है, उधरे पकड़ के क्या लगा देना है, के वी एल लगा देना है। के वी एल के सी एल आता है तो ये सब इतना बड़का बड़का फार्मूला याद करने का ज़रूरत नहीं है।
चलिए वी सी का वैल्यू निकालने के लिए यहाँ पे आउटपुट में के वी लगाएंगे तो हम तो लिख देंगे V C C equal to होगा I C R C plus V C E plus I R E, यही होगा ना। अगर आपको डेरिवेशन आता होगा तो ये जानते हो V C C equal to I C R C, यहाँ पे आई सी करंट फ्लो होता है, एक वी सी वोल्टेज यहाँ पे होगा और एक I R E यहाँ पे होगा, ठीक है। ये तो डेरिवेशन में भी बता चुके हैं। निकालना क्या है, वी सी, तो वी सी ई का वैल्यू हो जाएगा V C C minus I C R C minus I R E. अब चाहो तो आई आई के जगह पे आई सी भी पुट कर सकते हो, तब उस केस में ऑलमोस्ट वैल्यू आएगा। अगर एग्जैक्ट वैल्यू निकालना है तो आई का वैल्यू ऑलरेडी निकाल चुके हैं, सब वैल्यू पता है, आई सी भी पता है, आर सी भी पता है, आई भी पता है, आर ई भी वैल्यू पता है, वी सी सी का वैल्यू तो ऑलरेडी गिवन है, तो एग्जैक्ट वैल्यू निकालते हैं ना, काहे के लिए ऑलमोस्ट में जाएंगे। तो आई सी का वैल्यू कितना है, आई सी फाइंड आउट किए हैं ना, कितना one point three seven five, अच्छा ये मिली एम्पियर है, इन टू आर सी का वैल्यू कितना है two point two kilo ohm, two point two kilo ohm, देखो किलो ओम और मिली एम्पियर कट जाता है, माइनस आई का वैल्यू कितना है, आई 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 यहाँ पे है one point three eight four milli ampere गुने आर ई, आर ई का वैल्यू कितना है, आर ई का वैल्यू है वन किलो ओम। अच्छा देखोगे किलो ओम और मिली एम्पियर कट जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेना बहुत ही आसान हो गया। अब जब सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा पंद्रह दशमलव छः वोल्ट, ठीक है। चलिए तो इस तरीके से पहला क्वेश्चन हम लोग बना लिए, काफ़ी टाइम लगा, बिल्कुल नहीं डरिए, आप लोग आराम से बनाया कीजिए क्वेश्चन। और जब गवर्नमेंट सेक्टर के एग्जाम्स के लिए आप लोग जाओगे तो वहाँ पे इतना बड़ा बड़ा लेंदी क्वेश्चन नहीं दिया जाता है, एक या दो क्वेश्चन की कोई एक क्वांटिटी देता है, लेकिन वो जो क्वांटिटी निकालने के लिए देगा वो बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल होगा। जो स्टूडेंट खूब मेहनत करके क्वेश्चन बहुत तरह बहुत टाइप्स का क्वेश्चन बनाए हुए रहते हैं, ठीक है, वही लोग अच्छा वहाँ पे परफॉर्म करते हैं। जैसे मान लो तुम क्रिकेट खेलते होगे आप लोग <laughs> तो आपको ना यॉर्कर बॉल खेलने का पहले फील्ड के बाहर मैच से पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा, नहीं तो मैच में जाओगे यॉर्कर बॉल आएगा तो फुल टॉस समझ के आउट हो जाओगे, सोचोगे छक्का मारेंगे तब तक बैट के अंदर से बॉल घुस जाएगा, विकेट उखड़ जाएगा। अच्छा गर्ल्स स्टूडेंट लोग को ये बात नहीं समझ में आ रहा होगा, बॉयज़ लोग को समझ में आ रहा होगा, इसलिए नेट प्रैक्टिस जितना करो, मै-, मैच के पहले जितना प्रैक्टिस किए हुए रहोगे वही काम जो है ना, वही चीज़ मैच में काम आता है। वैसे ही यहाँ पे भी वही चीज़ है। आप जब पढ़ाई कर रहे हो, अभी पहली बार सीख रहे हो, खूब क्वेश्चन बनाओ, हर तरह का क्वेश्चन बनाओ, नहीं भी बनेगा बहुत सारा क्वेश्चन कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश तो करो, लड़ो तो सही, तो डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन करना तुम सीख जाओगे। और जब कल होके गवर्नमेंट सेक्टर के एग्जाम में बैठोगे तो क्वेश्चन को सूंघ के बना दोगे। सूंघ के बनाने का मतलब समझते हो, बस इधर क्वेश्चन पढ़े और दिमाग में आइडिया आ गया, पकड़ के लपेट दिए, समझे। लेकिन तुम प्रैक्टिस ही नहीं किए रहोगे तो वहाँ पे जाके एक्सपेरिमेंट करोगे, वहाँ पर क्वेश्चन पाँच बार पढ़ोगे तब भी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पे दिमाग में प्रेशर रहता है। इसलिए खूब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कीजिए और क्वेश्चन न्यूमेरिकल से डरिए नहीं, जो कॉन्सेप्ट है उस कॉन्सेप्ट को यूज करके क्वेश्चन बनाया कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या है भाई question? A silicon transistor with beta equal to hundred. कह रहा कि एक सिलिकॉन ट्रांजिस्टर है जिसका बीटा का वैल्यू हंड्रेड है, बीटा करंट गेन होता है, जानते हो आप लोग, is to be used in self biasing circuit. ठीक है, सेल्फ बायसिंग सर्किट्स में सिलिकॉन ट्रांजिस्टर को यूज किया गया है जिसका बीटा का वैल्यू हंड्रेड है, such that Q point correspond to V C E equal to twelve volt. V C का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तो ये वैल्यू है twelve volt. I C equal to two milli ampere, I C equal to two milli ampere. Find R E, R E का वैल्यू फाइंड आउट करना है, सोल्यूशन में हम लिख लेते हैं, आर ई का वैल्यू निकालना है। सर्किट में ये आर ई है, इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है, यहाँ पे भी मेंशन कर लिए। If V C C equal to twenty four volt, V C C twenty four volt दिया हुआ है and R C equal to five kilo ohm. बहुत सुंदर क्वेश्चन है, ठीक है, एक ही वैल्यू निकालने के लिए पूछा जा रहा है और वो वैल्यू है आर ई। ठीक है, इसको क्वेश्चन को लिख लीजिए आप लोग कॉपी पे और खुद से बनाइए। ऐसा ही क्वेश्चन जो है कंपटीशन में पूछा जाता है। अभी कुछ देर पहले ही हम बोले हैं कि एक ही क्वांटिटी फाइंड आउट करने के लिए पूछा जाएगा, बट उसमें बहुत सारा कॉन्सेप्ट रहेगा, उतना भी आसान नहीं रहेगा। ठीक है, तो चलिए बनाने का कोशिश कीजिए। दो पाँच सेकेंड हम गिनेंगे, उतना देर में वीडियो को पॉज कीजिए, खुद से बनाइए। One two three four five, ठीक है, चलिए बन गया। <laughs> कुछ लोग नहीं किए होंगे पॉज वीडियो को और बनाए भी नहीं होंगे, सोचे होंगे सर तो बना ही देंगे, ये गलत सोच है। ठीक है, आप खुद से ट्राई कीजिए क्वेश्चन बनाने का, जितना ज़्यादा आप मेहनत कीजिएगा उतना ज़्यादा आप सीखिएगा। मैं तो बना ही दूंगा, है ना, आप अपना देख लेना। चलो फिर क्वेश्चन बनाते हैं। देखो क्या क्वेश्चन निकाल बनाना क्या है, फाइंड आउट क्या करना है, आर ई का वैल्यू फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो आर ई कैसे फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पे के वी एल लगाएंगे, आउटपुट में क्या करेंगे, के वी एल लगाएंगे। देखना है, अभी कुछ ही देर पहले बताया कि जैसे जो क्वांटिटी का वैल्यू फाइंड आउट करना होता है उसको देखना होगा कि वो इनपुट साइड में है कि आउटपुट साइड में है। तो ऑब्वियसली ये जो आर ई है ये आउटपुट पार्ट में एग्जिस्ट कर रहा है, इनपुट पार्ट में भी है बट ये आउटपुट पार्ट में भी एग्जिस्ट कर रहा है। ठीक है, आप जैसे कंफर्टेबल होगे बना सकते हो। इनपुट पार्ट से जाओगे तो आर वन are to का वैल्यू नहीं दिया हुआ, फंस जाओगे। तो आउटपुट पार्ट में के वी एल लगाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिखोगे apply K V L in the output part of C K T. ठीक है, तो यहाँ पे के वी एल क्या लिखेंगे, V C C equal to I C R C plus V C E equal to I R E. हाँ, हमको ज़रूरत नहीं है, हम इतना प्रैक्टिस किए हुए पता नहीं कई एक हज़ार बार लिखे होंगे ये इक्वेशन। ठीक है, पिछले दस बारह साल में कितना हज़ार बार लिखे होंगे <laughs> हमको खुद नहीं पता है। तो आपको भी वैसा ही प्रैक्टिस करना है, दस बार बीस बार रोज़ पढ़िए एक ही चीज़, रोज़ इक्वेशन लिखिए, क्वेश्चन बनाइए, तब जाके आपका कॉन्सेप्ट बिना देखे हुए सूंघ के लिख दिए हम, आप भी सूंघ के लिख सकते हैं। ठीक है, निकालना क्या है, यहाँ से आर ई का वैल्यू निकालना है। तो आर ई का वैल्यू निकालने के लिए अब आप देखो ना ये इक्वेशन में कि आर ई को छोड़ के बाकी सारा वैल्यू पता है, वी सी सी का वैल्यू पता है, बिल्कुल पता है, आई सी का वैल्यू पता है, बिल्कुल पता है, आर सी का वैल्यू पता है, बिल्कुल पता है, वी सी ई का वैल्यू पता है, दिया हुआ है, वेरी गुड। आई का वैल्यू पता है, आई का वैल्यू मतलब यहाँ पे इमीटर करंट का वैल्यू पता है, क्योंकि आर ई निकालना है ना, तो आई का वैल्यू नहीं पता है। हाँ, एक तरीका हो सकता था कि I C equal to I लिख के हम लोग काम चला लें, लेकिन उस केस में आर ई का जो वैल्यू आएगा वो ऑलमोस्ट वैल्यू आ रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको एग्जैक्ट वैल्यू निकालना होगा, क्योंकि क्वेश्चन में अगर पूछ रहा है कुछ और क्वांटिटी रहता है तो I C almost equal to I कर लेते हैं, बट यहाँ पे आर ई का एग्जैक्ट वैल्यू निकालने के लिए आपको I C almost equal to I नहीं करना होगा, यानी कि आपको पहले आई का वैल्यू निकालना होगा। आई सी गिवन है, आई सी का वैल्यू देखोगे कितना गिवन है, टू मिली एम्पियर, तो आई का वैल्यू निकाल सकते हैं क्या इसके हेल्प से? ठीक है, आई सी और आई का कहीं रिलेशन पढ़े हो? आई सी और आई का रिलेशन पढ़े हो? बिल्कुल हम पढ़ाए हुए हैं, अल्फा इक्वल टू पढ़ाए हैं, कॉमन बेस का करेंट गेन जो होता है आई सी बाई आई ई होता है, याद है? हम बताए हैं ना, आज भी अभी बोले हैं ना कि पूरा कॉन्सेप्ट चाहिए आपको ट्रांजिस्टर का, तब जाके इसका <laughs> क्वेश्चन बनेगा, नहीं तो सोचोगे ऊपर ऊपर पढ़ लिए, अभी जो टॉपिक पढ़े हैं उसी का बस कॉन्सेप्ट यूज करके बना लेंगे, भूल जाइए, आपसे नहीं क्वेश्चन बनेगा। और most of the government sector के एग्जाम में यही होता है, बहुत आसान क्वेश्चन रहेगा, एक ही लाइन का क्वेश्चन ही रहता है, पढ़ के मन खुश हो जाएगा, अरे यार बड़ा आसान है, लेकिन बनेगा नहीं। ठीक है, बनेगा नहीं इसलिए क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता। तो चलिए यहाँ से हम लोग आई अल्फा का वैल्यू जानते हैं, इसलिए क्योंकि बीटा का वैल्यू यहाँ पे गिवन है। ठीक है, बीटा अभी कुछ देर पहले पढ़े हैं, बीटा का वैल्यू यहाँ पे हंड्रेड है। ठीक है, इसलिए अल्फा का, अल्फा को बीटा में कन्वर्ट करना आसान है, इसीलिए हम ये वाला इक्वेशन लिखे हैं, alpha equal to I C by I. तो यहाँ से आई इक्वल टू कितना हो जाएगा, आई सी बाई अल्फा हो जाएगा ना, इसको ऊपर भेज दिए अल्फा को यहाँ पे लेके आ गए, और इसको लिख सकते हैं one by alpha into I C, one by alpha के ही फॉर्म में है ना। और अल्फा का बीटा के साथ क्या रिलेशन होता है, तो हम आप लोगों को बताए होंगे beta divided by one plus beta होता है। अल्फा इक्वल टू होता है, सुनोगे, अल्फा इक्वल टू होता है beta divided by one plus beta. ठीक है, अल्फ़ा इक्वल टू होता है इतना, तो one by alpha equal to कितना होगा, इसको ऐसे लिख सकते हैं one plus beta divided by beta. इसको उलट देंगे तो वन बाई अल्फ़ा के जगह पे लिखेंगे one plus beta divided by beta into I C. अब लो बन गया, बीटा का वैल्यू गिवन है वन प्लस बीटा का वैल्यू कितना गिवन है हंड्रेड डिवाइडेड बाई कितना बीटा यानी कि hundred into I C. I C का वैल्यू कितना दिया हुआ है टू मिली एम्पियर दिया है। ठीक है, चलिए ठीक है। तो यहाँ से इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो ये वैल्यू आ जाएगा टू पॉइंट ज़ीरो टू आ जाएगा, शायद two point zero two milli ampere आ जाएगा। एक तरीका और था बनाने का, क्या तरीका था, आईसी और आई के बीच में क्या रिलेशन होता है, तो आप लोग जानते हो आई, आई जो होता है आईसी से टू, दो परसेंट ज़्यादा होता है। अगर आईसी का वैल्यू इतना है तो उसमें दो परसेंट इंक्रीज करके मैथ को यूज करके भी बना सकते थे, बट ये रिलेशन चलो इससे हम लोग बना लिए। तो ठीक है, ऐसे आई का वैल्यू निकालिए। अब आई का वैल्यू निकल गया तो यहाँ पे के आप आर ई का वैल्यू निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे तो देखो यहाँ से क्या करेंगे, इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, ये दो वैल्यू को इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा V C C minus I C R C minus V C E हो जाएगा इक्वल टू हो जाएगा आई ई इंटू आर ई। निकालना क्या है भाई, तो आर ई का वैल्यू निकालना, तो आई ई को इधर भेज देंगे, मल्टीप्लिकेशन में है तो डिवीजन में हो जाएगा, तो आर ई इक्वल टू लिखोगे V C C minus I C R C minus V C E और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, आई ई हो जाएगा। अब करना क्या है, तो बहुत आसान हो गया, अब सारा वैल्यू पुट कर दो, क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। वी सी सी का वैल्यू है twenty four volt minus I C R C का वैल्यू कितना है, आई सी का वैल्यू है two milli ampere into R C का वैल्यू कितना है five kilo ohm minus V C E का वैल्यू कितना है, तो वी सी ई ऑलरेडी दिया हुआ है ट्वेल्व वोल्ट। अब देखो किलो ओम और मिली एम्पियर कट जाएगा, divided by I E, I E का वैल्यू अभी निकाले हैं कितना, two point zero two milli ampere है, तो ten to power minus three कर लेना। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा वन किलो ओम। कितना, वन किलो ओम इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए फटाफट इसको लिखिए और बनाइए। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन उसके बाद हम लोग करेंगे। जल्दी से इसको लिख लीजिए क्योंकि मुझे स्पेस चाहिए होगा, तो ये वाला पोर्शन हम मिटाने वाले हैं। अब नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। ठीक है, ये जो दूसरा क्वेश्चन था, देखे कितना छोटा सा क्वेश्चन था, एक ही चीज़ फाइंड आउट करने के लिए पूछा था, बट बहुत ज़्यादा आपको पहले का कॉन्सेप्ट याद होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके का क्वेश्चन रहेगा, हम लोग करेंगे। थर्ड क्वेश्चन है for the voltage divider bias configuration of given figure. ये वोल्टेज डिवाइडर सर्किट्स का कॉन्फ़िगरेशन दिया हुआ है। Determine I C, V E, V C C, V C E, V B and R one.
ठीक है, तो ये क्वेश्चन में फिगर दिया हुआ है, यहाँ पे क्या क्या फाइंड आउट करना है, आईसी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। ऑब्वियसली आईसी यहाँ पे फ्लो होता है, कलेक्टर करंट जिसको बोलता है। उसके बाद भी का वैल्यू पता करना है। देखोगे यहाँ पे हम सब में क्वेश्चन मार्क लगाते जाते हैं ताकि दिखाई देगा, कोई क्वांटिटी छूटेगा नहीं। वीसीसी का वैल्यू देखो नहीं दिया हुआ है, कोई बात नहीं, बना लेंगे। वीसीई का भी वैल्यू निकालना है, वीसीई का वैल्यू निकालना है, वीबी का वैल्यू निकालना है, वीबी यहाँ पे है, निकाल लेंगे। आर वन का भी वैल्यू निकालना है, बहुत सारा वैल्यू निकालना है। चलो सॉल्व करते हैं। देखोगे एक चीज़ और बता, बता रहे हैं, ठीक है, अपना गुरु मंत्र है, सिखा रहे हैं, सीख लो, ठीक है। पढ़ाने वाला बहुत मिलेगा, सिखाने वाला कम ही लोग मिलेगा। <laughs> और हम पढ़ाते नहीं हैं, सिखाते हैं। और मेरा कहा हुआ मानोगे तो लाइफ में बहुत झींगा लाला हो जाएगा, मतलब सक्सेस कर जाओगे, ठीक है। नहीं सीखोगे तो फिर क्या कर सकते हैं। चलो फिर देखो कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। मान लो इस तरह का क्वेश्चन आए ना, तो आपके पास एक ऑप्शन रहता है कि थेवेनिन्स में, थेवेनिन से सॉल्व करें। लेकिन थेवेनिन सॉल्व करने से पहले देखो पहले क्वेश्चन क्या जो चीज़ पूछ रहा है और जो गिवन है उससे कुछ दिमाग लग, लगा के बन रहा है क्या क्वेश्चन। लास्ट ऑप्शन रखना कि थेवेनिन्स में जाए, जब कोई ऑप्शन नहीं बचेगा तो थेवेनिन्स अप्लाई करते हैं, नहीं तो पहले ऐसे ही सॉल्व करना सीखो। कॉन्सेप्ट जानते हो, सर्किट एनालिसिस इतना सारा कर चुके हो, तो ऐसे भी बहुत सारा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। देखो जैसे क्या फाइंड आउट करना, आईसी का वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो बचपन से सिखाते आए हैं, मतलब जब से इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ा रहे हैं ट्रांजिस्टर, तब से आपको सिखाते आए हैं कि भैया आईसी का वैल्यू जो होता है वो बीटा आईबी होता है। तो अब आप देखो यहाँ पे कि भैया आईसी का वैल्यू जो फाइंड आउट करना है, इसके लिए बीटा और आईबी का वैल्यू चाहिए। क्या बीटा और आईबी का वैल्यू गिवन है सर्किट में? एक नज़र दौड़ा के देख लो, बीटा तो दिया हुआ है और आईबी का भी वैल्यू यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है कि ये आईबी है, बट जानते हो ना कि बेस टर्मिनल पे जो करंट फ्लो होता है उसको आईबी बोलते हैं। पढ़ाए हैं ना हम, नहीं पढ़ाए हैं? <laughs> पढ़ाए हैं रे पगलू सब। चलो आई बीटा का वैल्यू पुट करो, ये देखो ऐसे ही बन रहा है, इसके लिए थेवेनिन्स जाने का जरूरत नहीं। आई बी का वैल्यू है ट्वेंटी माइक्रो एम्पियर, तो माइक्रो के बदले क्या लिखोगे, ten to power minus six लिखोगे। इसको सॉल्व कर लेना, बहुत ही सारा जीरो आ रहा है, ठीक है। जब सॉल्व करोगे तो हीरो में आ जाएगा, जीरो को हीरो में कन्वर्ट कर लेना, तो वो ये वैल्यू आ जाएगा तुम्हारा टू का power ten to power minus three ampere आ रहा है, यानी कि ये टू मिली एम्पियर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से पहला क्वेश्चन बन गया। उसके बाद क्या फाइंड आउट करना है, वी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। वी क्या होता है भाई, तो यहाँ पे आर ई के अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होता है उसको वी ई बोलते हैं। और वी ई का वैल्यू निकालने के लिए वी ई का वैल्यू क्या होता है, आई इंटू आर ई चाहिए। अब देखो आई ई का वैल्यू पता है, नहीं पता है, नहीं पता है ना। आईसी का वैल्यू हम लोग निकाल लिए, आईबी का वैल्यू पता है, आई का तो वैल्यू नहीं पता, आरई का वैल्यू पता है तो बिल्कुल पता है, बट I का वैल्यू नहीं पता है तो पता कीजिए। अगर आईबी का वैल्यू पता है, आईसी का वैल्यू पता है तो आई इक्वल टू हो जाएगा क्या, आईबी प्लस आईसी। बोलो पढ़ाए हैं कि नहीं पढ़ाए हैं? पढ़ाए हैं ना, ईमानदार बनो, कभी कभी मेरे बोल भी दिया करो, सर का भी बड़ाई करना चाहिए। तो आईबी का वैल्यू कितना है भाई, तो आईबी का वैल्यू है ट्वेंटी माइक्रो एम्पियर, मतलब ten to power minus six कर लेंगे, प्लस आईसी का वैल्यू कितना है, आईसी का वैल्यू अभी निकाले हैं टू मिली एम्पियर, यानी कि two into ten to power minus three है। इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। सॉल्व करने के लिए आप चाहो तो इसका यूनिट जो है ना, इसको तुमको बदलना पड़ेगा। कैसे, तो इसके, इसका माइनस तीन और कम करने के लिए ऐसे लिख सकते हैं, point zero two zero into ten to power minus three लिखेंगे। क्यों लिखे भाई, तो देखो इसके लिए पॉइंट लगा दिए है ना, और plus two into ten to power minus three लिखेंगे। अब तुम्हारा क्वेश्चन करना आसान हो गया। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा इमीटर करंट ना, ये वैल्यू आ जाता है तुम्हारा टू पॉइंट ज़ीरो टू और टेन टू पावर थ्री है, ठीक है, तो यानी कि ये मिली एम्पियर में ही रह जाएगा, ठीक है। करना क्या है, मान लो नहीं कुछ समझ में आ रहा है, सॉल्व करने नहीं आ रहा है, तो ten to power minus three common ले लो। Ten to power minus three इसमें कॉमन लोगे तो बचेगा क्या, point zero two zero plus यहाँ पे टू बच जाएगा। ऐसे भी तो बना सकते हो, टू प्लस जीरो टू करोगे तो टू पॉइंट, मैथ आना चाहिए बउआ लोग, समझा, बउआ लोग मतलब हाँ बाबू सोना लोग नहीं, बउआ लोग। तो ये इसको ऐड करोगे तो इतना आ जाएगा और into ten to power minus three रहेगा। ऐसे भी सॉल्व कर लेते हैं। और minus ten to power three ये एम्पियर में आया तो टेन टू पावर थ्री को हटा देंगे, माइनस थ्री को हटा देंगे तो two point zero two zero zero हटाओ ना यार, मिली एम्पियर आ जाएगा, ठीक है। तो आई का वैल्यू आ गया, तो यहाँ पे पुट कर दो, आई का वैल्यू आ गया two point zero two milli ampere, milli ampere into R E का वैल्यू कितना है, वन पॉइंट टू किलो ohm है, kilo ohm milli ampere cancel हो जाएगा। इसको जब गुना भाग करोगे तो कितना आएगा, ई आ जाएगा two point four two four, ठीक है, वोल्ट। तो भी का वैल्यू निकल गया। अब क्या निकालना है भाई, तो नेक्स्ट निकालना है वी सी सी, ठीक है, थ्री में निकालना है वी सी सी। वी सी सी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो देखो अगर ये जो वैल्यू है ना, ये वी सी वैल्यू दिया हुआ है, ये कलेक्टर टर्मिनल है ना, तो कलेक्टर टर्मिनल पे जो वोल्टेज होगा ये वी सी है, ये वी सी का वैल्यू दिया हुआ टेन पॉइंट सिक्स, और यहाँ पे आई सी आर सी का वैल्यू पता चल गया। आई सी का वैल्यू हम लोग को कितना पता चला है, तो आई सी का वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं टू मिली एम्पियर। अगर ये वोल्टेज पता है, ये वोल्टेज पता है, तो वी सी सी का वैल्यू जो होगा ना I C R C plus V C होगा।
ठीक है, बहुत पहली बार मिल रहा है, बहुत लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा होगा, ये वाला जो अभी टर्म लिख रहे लिखने जा रहे हैं, I C R C plus V C, मतलब क्या है, यहाँ से इतना वोल्टेज चला है, यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हुआ, यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हुआ, इन दोनों का सम यहाँ पे हो जाएगा। तो आई सी आर सी का वैल्यू कितना होगा, आई सी का वैल्यू है टू मिली एम्पियर, आर सी का वैल्यू कितना है two point seven kilo ohm, plus V C का वैल्यू कितना हुआ है टेन पॉइंट सिक्स वोल्ट दिया हुआ है, यहाँ किलो ओम मिली एम्पियर कट जाएगा। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई करोगे टू पॉइंट सेवन इंटू टू करोगे तो कितना आ जाएगा, फाइव पॉइंट फोर आ जाएगा, यही ना। इसके लिए तो कैलकुलेशन करने का भी बहुत ज़रूरत नहीं है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जा रहा है फाइव पॉइंट सिक्स आएगा ना, अच्छा ठीक है, तो कोई बात नहीं है, ठीक ठीक ठीक। इसको सॉल्व करोगे तो सिक्सटीन वोल्ट के आसपास आ जाएगा। तो वी सी सी का वैल्यू आ गया। अब क्या निकालना है, वी सी ई का वैल्यू निकालना है। क्या निकालना है, वी सी ई का वैल्यू निकालना है। तो V C E equal to आप लोगों को कभी ना कभी बताए होंगे, वी सी ई को ऐसे लिख सकते हो V C minus V E. V C E क्या होता है, कलेक्टर और इमीटर टर्मिनल के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस होता है। वी सी माइनस वी जो होता है वी सी ई के बराबर होता है। अब इस इक्वेशन में वी सी का वैल्यू पता है और वी ई का भी वैल्यू पता है। वी सी का वैल्यू यहाँ पे पता है और वी ई का वैल्यू अभी फाइंड आउट किए हैं, फाइंड आउट किए थे यहाँ पे। तो हम लोग वी सी का वैल्यू पहले पुट करेंगे। वी सी का वैल्यू है ten point six, ten point six minus, ये वोल्ट में है, वोल्ट में ही यूनिट एकदम लिखना नहीं तो गड़बड़ा जाएगा। वी का वैल्यू कितना है two point four two four volt, दोनों वोल्ट में है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको सबट्रैक्ट करोगे, घटाओगे तो ई जो है वैल्यू ये आ जाएगा eight point one seven six volt. एक आंसर ये भी हो जाएगा। वी सी का वैल्यू निकालिए। अब क्या निकालना है, वी बी का वैल्यू निकालना है। आ जाओ भाई, वी बी का वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, वी बी का वैल्यू निकालना बड़ा आसान है। ये सिलिकॉन ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे जो वोल्टेज होता है वी बी ई होता है, और हम आप लोग को बता चुके हैं पिछले क्वेश्चन में भी ऐसे बताए थे, वी बी इक्वल टू होता है V B minus V E. ठीक है, वी बी और वी ई के पोटेंशियल डिफरेंस को वी बी ई बोला जाता है। निकालना क्या है, वी बी का वैल्यू निकालना। तो वी बी इक्वल टू क्या लिखेंगे, V B E plus V E लिखेंगे। वी बी का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सेवन वोल्ट अपने मन से लेना है, और वी ई का वैल्यू ऑलरेडी फाइंड आउट किए हैं two point four two four volt. Add उड करके देख लेना यार, क्यों बुढ़ाड़ी में हमको कष्ट दे रहे हो। Three point one two four, कुछ कर थोड़ी रहे हैं, ये सब तो तुम लोग को आता ही है, है ना।
<laughs> हम समझ रहे हैं कुछ लोग मन ही मन गाली दे रहे होंगे क्या सर आपको ना आ रहा है, हम लोगों को तो हवा भी नहीं लग रहा। सबके मन में नहीं, जो अच्छा स्टूडेंट होगा, जो लोग को ये सारा चीज़ समझ समझ के पढ़ रहे होंगे उन लोग के लिए मजाक होगा, लेकिन जो लोग नहीं पढ़े होंगे उन लोग को लग रहा होगा। अब क्या निकालेंगे, आर वन का वैल्यू निकालना है। आर वन का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो आर वन का वैल्यू निकालने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। थेवेनिन्स में आप लोग को वी टी एच पढ़ाए हैं, वी टी एच इक्वल to कैसे निकाले थे, V C C into R two divided by R one plus R two पढ़े हैं, ठीक है। तो यहाँ से आर वन का वैल्यू निकालना है तो निकल जाएगा। इसको थोड़ा इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा। इसको पहले वी टी एच से मल्टीप्लाई करो तो V T H equal to R one plus R two हो जाएगा plus V C C into R two हो जाएगा, ठीक है। एक मिनट रुकोगे थोड़ा सा, या फिर देखोगे एक मिनट रुको। अच्छा एक चीज़ और बताए थे, वी टी एच जो होता है, यहाँ पे वी टी एच का जो वैल्यू निकालते हैं ये वी बी के बराबर होता है। क्या एक काम करो, ऐसे भी बना सकते हो, वी टी एच के बदले वी बी लिख लो। क्या लिख लोगे, वी बी, और इसको लिखोगे V C C into R two divided by R one plus R two. अब देखो इसमें क्या सारा वैल्यू पता है, वी बी का वैल्यू ऑलरेडी यहाँ पे वैल्यू फाइंड आउट किए हैं, पता है, वी सी सी का भी वैल्यू पता है, are to का भी वैल्यू पता है, आर वन का वैल्यू। तो यहाँ पे क्या करेंगे, वी बी का वैल्यू लिखो। वी बी का वैल्यू है three point one two four equal to volt में है, वोल्ट में ही रहने दो। V C C, V C C का वैल्यू कहाँ फाइंड आउट किए हैं, यहाँ पे सिक्सटीन वोल्ट, ठीक है, into R two. R two का वैल्यू कितना है भाई, तो are to का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ एट पॉइंट टू किलो में है ना, तो टेन टू पावर थ्री कर लोगे, क्लियर है। डिवाइडेड बाई क्या करना है, R one plus R two. R one का तो वैल्यू निकालना है, आर वन को रहने दो, are to का वैल्यू कितना है, तो वापस से eight point two into ten to power three कर लेंगे, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने का क्या तरीका होगा, ये जो है आ, हम्म, ये जो है टर्म, ठीक है, इसको इधर भेज देंगे, इसको इधर भेजेंगे, तो देखो ये क्या होगा, इसको भेज देते हैं इधर, तो ये आ जाएगा आर वन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन नहीं कर रहे हैं, eight point two into ten to power three equal to sixteen volt है, देखोगे ये सिक्सटीन वोल्ट है into eight point two into ten to power three है, डिवाइडेड बाई इसको सिंपली नीचे भेज दिए three point one two four. बस मैथ सॉल्व कर रहे हैं और कुछ नहीं। अब ये प्लस में है, ये वाला टर्म उधर भेज देंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो आर वन इक्वल टू लिखोगे sixteen into eight point two into ten to power three divided by three point one two four volt है, तो वोल्ट ही में रहने देंगे, माइनस एट पॉइंट टू, ये प्लस में है तो इधर आके माइनस में हो जाएगा, into ten to power three हो जाएगा। अब इसको कैलकुलेटर में वैल्यू को पुट करके एक वैल्यू फाइंड आउट कर लेना और इसको पुट करके कर लेना, और दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये जो है आ जाएगा आर वन का जो वैल्यू है ये आ जाएगा thirty three point eight kilo ohm, ठीक है। तो इस तरीके से आर वन का भी वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कर लिए। तो आया बात समझ में? और भी कुछ क्वेश्चन हो तो बनाओ, कॉन्सेप्ट यूज होगा। कितना भी हम क्वेश्चन बना देंगे, मेरे बनाने से आपको बहुत फ़ायदा नहीं होने वाला है। जब तक आप अपना से खुद नहीं बनाओगे तब तक बहुत फ़ायदा नहीं होने वाला है। इसलिए बुक्स खरीदिए आप लोग, या बुक्स जो भी होगा उसका क्वेश्चन खुद से बनाइए। जब नहीं बने तो बुक में सोल्यूशन दिया रहता है, उसका हेल्प लीजिए, ठीक है। चलिए आज यहीं पर रहने देते हैं, अगले क्लास में मिलते हैं।